ओम शान्ति आज 18 एप्रिल 2021 के प्राण प्यारे अव्यक्त पापतादा के अव्यक्त महवाख्य रिवाईज मुरली है 14 दिसंबर 1987 के आज के मुरली का सार है संगम योगी ब्रामन जीवन की तीन विशेश्टाएं संगम योगी ब्रामन जीवन की तीन विशेश्टाएं आज बाप दादा अपने सर्व सदा साथ रहने वाले सदा सहयोगी बन सेवा की साथी बन सेवा करने वाले और साथ चलने वाले स्रेश्ट बचों को देख हरशित हो रहे हैं साथ रहने वाले अर्थार्थ सहज स्वतय योगी आत्माई सदा सेवा में सहयोगी साथी बन चलने वाले अर्थार्थ ज्यानी तो आत्माई सच्चे सेवा धारी साथ चलने वाले अर्थार्थ समान और संपन कर्म तीत आत्माई बाप दादा सभी बच्चों में ये तीन विशेश्टाएं देख रहे हैं कि तीनों बातों में कहां तक संपूर्ण बने हैं संगम युग के स्रेश्ट ब्रामन जीवन की विशेश्टाएं ये तीनों ही आवश्यक हैं योगी तु आत्मा, ज्यानी तु आत्मा और बाप समान कर्मातीत आत्मा इन तेनों में से अगर एक भी विशेश्टा में कमी हैं तो ब्रामन जीवन की विशेश्टाओं के अनुभवी ना बनना अर्थार्थ सम्पून ब्रामन जीवन का सुख वा प्राप्तियों से वंचित रहना क्योंकि बाप दादा सभी बच्चों को सम्पून वर्दान देते हैं ऐसे नहीं कि यथा शक्ती योगी भव का या यथा शक्ती ज्यानितु आत्मा भव ऐसा वर्दान नहीं देते हैं साथ-साथ, संगम युग जो सारे कल्प में स्रेश्ट युग है, इस युग अर्थार्थ समय को भी वर्दानी समय कहा जाता है क्योंकि वर्दाता बाप वर्दान बांटने इस समय ही आते हैं वर्दाता के आनिक करण समय भी वर्दानी हो गया इस समय को यह वर्दान है सर्व प्राप्तियों में भी संपूर्ण प्राप्तियों का यही समय है संपूर्ण स्थिती को प्राप्त करने का भी यही वर्दानी समय है और सारे कलप में कर्म अनुसार प्रालब्द प्राप्त करने वा जैसा कर्म वैसा फल्स्वते प्राप्त हुता रहता है लेकिन इस वर्दानी समय पर एक कदम आपका कर्म और पदम गुणा बाप द्वारा मदद के रूप में सहच प्राप्त होता है सत्यूग में एक का पदम गुणा प्राप्त नहीं होता लेकिन अभी प्राप्त हुए प्रालब्द के रूप में भोगतने के अधिकारी बनते हो हाँ बाबा कहे कि सत्यूग में एक का पदम गुणा प्राप्त नहीं होता लेकिन अभी प्राप्त हुए प्रालब्द के रूप में भोगने के अधिकारी बनते हो सिर्फ जमा किया हुआ खाते हुए नीचे आते जाते हो कि जो जमा किया है हमने संगम यूग पर फिर सत्यूग से खाना शुरू करते हैं उस पर जो भाग्य बनाया होता है फिर उसको खाते हुए फिर नीचे आते जाते हैं कला कम होती जाती है एक यूग पर पूरा होने से कला भी 16 कला से 14 कला हो जाती है लेकिन संपून प्राप्ति किस समय की जो सोला कला संपून बने वह प्राप्ति का समय ये संगम्युग था इस समय में बाप खुले दिल से स्वय प्राप्तियों के भंडार वर्दान के रूप में वर्से के रूप में और पढ़ाई के फल स्वरूप प्राप्ति के रूप में तीनों ही संबंद से तीन रूप में विशेश खुले भंडार खुले भरपूर भंडार बच्चों के आगे रखते हैं जितना उतना का हिसाब नहीं रखते एक का पदम गुणा का हिसाब रखते हैं सिरफ अपना पुर्शार्थ किया और प्रालब्द पाई ऐसे नहीं कहते लेकिन रहम दिल बन, दाता बन, विधाता बन, सर्व संबंधी बन, स्वें हर सेकिंड मददगार बनते हैं एक सेकिंड की हिम्मत और अनेक वर्षों के समान महनत की मदद के रूप में सदा सहयोगी बनते हैं क्योंकि जानते हैं कि अनेक जन्मों की भटकी हुई निर्बल आतमाई हैं, ठकी हुई हैं इसलिए इतने तक सहयोग देते हैं, मददगार बनते हैं स्वें आफर करते हैं कि सर्व प्रकार का बोज बाप को दे दो बोज उठाने की आफर करते हैं भाग्य विधातावन नौलेज़फुल बनाए स्रेश्ट करमों का ज्ञान, स्पष्ट समझाए भाग्य के लकीर खीचने का कलम आपके हाथ में देते हैं भाग्य की लकीर जितनी लंबी खीचने चाहो उतनी खीच लो सर्व खुले खजानों की चाबी आपके हाथ में दी है और चाबी भी कितनी सहज है अगर माया के तुफान आते भी हैं तो छत्र छाया बन सदा सेफ भी रखते हैं जहां छत्र छाया है, वहां तुफान क्या करेगा जहां बाबा की हमेशा हम छत्र छाया के नीचे अपने आपको महसूस करते हैं तो बाबा कहें वहां तुफान भी क्या करेगा सेवाधारी भी बनाते लेकिन साथ साथ बुधीवानों की बुधीबन आत्माओं को टच भी करते जिससे नाम बच्चों का काम बाब का सहज हो जाता है तो इतना लाड और प्यार से लाडले बनाए पालना करते जो सदा अनेक जूलों में जूलते रहते हैं पाउं नीचे नहीं रखने देते बाबा सदा उड़ाते रहते हैं जूले में जूलाते रहते हैं तो फिर बाबा कहें पाउं नीचे नहीं रखने देते कभी खुशी के जूले में, कभी सूख के जूले में, कभी बाप की गोदी के जूले में, आनन्द, प्रेम, शांती के जूले में जूलते रहो जूलना अर्थार्त मौज मनाना ये सर्व प्राप्तियां इस वर्दानी समय की विशेषता है इस समय वर्दाता विधाता होने के कारण बाप और सर्व संबंध निभाने के कारण बाप प्रहम दिल है एक का पदम देने की विधी इस समय की है अंत में हिसाब किताब चुक्तु करने वाले अपने साथी से काम लेंगे बाबा ने देखो क्या कहा कि अंत में हिसाब किताब चुक्तु करने वाले अपने साथी से काम लेंगे साथी कौन है जानते हो न पिर यह एक का पदम गुने का हिसाब समाप्त हो जाएगा अभी रहम दिल है फिर हिसाब किताब शुरू होगा इस समय तो माफ भी कर देते हैं कड़ी भूल को भी माफ कर और ही मददगार बन आगे उडाते हैं सिर्फ दिल से महसूस करना अर्थार्थ माफ होना जैसे दुनिया वाले माफी लेते हैं यहां उस रिती से माफी नहीं लेनी होते महसूसता, बाबा कहे महसूसता की विधी ही माफी है तो दिल से महसूस करना किसके कहने से या समय पर चलाने के लक्ष से यह माफी मंजूर नहीं होती बाबा कहे तो किसके कहने से या समय पर चलाने के लक्ष से यह माफी मंजूर नहीं होती है कई बच्चे चतुर भी होते हैं बाबा कहे कि कई बच्चे चतुर भी होते हैं वाता वरण देखते हैं तो कहते अभी तुम महसूस कर लो माफी ले लो आगे देखें, लेकिन माफ भी नौलेश वोगे हैं, जानते हैं, फिर मुस्कुराते छोड़ देते हैं, लेकिन माफी मनजूर नहीं करते, बिना विधी के सिध्धी तो नहीं मिलेगी न, तो विधी एक कदम की है, और सिध्धी पदम कदम जीतनी होगी, लेकिन एक कदम की विधी तो यथारत हो न, वो कदम कौन सा था, कौन सा हिम्मत का कदम था वो, तो बाबा ने कहा था न, तो वो था पवित्रता का, तो लेकिन बाबा कहे एक कदम की विधी तो यथारत हो न, तो इस समय की विशेष्टा कितनी है, वा वर्दानी समय कैसा है, यह सुनाया, वर्दानी समय पर भी वर्दान नहीं लेंगे, तो और किस समय लेंगे? समय समाप्त हुआ और समय प्रमान यह समय की विशेशताइं भी सब समाप्त हो जाएंगे. इसलिए जो करना है, जो लेना है, जो बनाना है, वे अब वर्दान के रूप में बाप की मदद के समय में कर लो, बना लो. फिर यह डाइमंड चांस मिल नहीं सकता. समय की विशेशताइं तो सुनी, समय की विशेशताओं के आधार पर ब्रामन जीवन की जो तीन विशेशताइं बताई. इन तीनों में समपूरन बनो. बाबा कहते, जो ब्रामन जीवन की विशेशताइं बताई ना, तीन. तो बाबा कहे, उन तीनों में समपूरन बनो. कौनसी कौनसी बाबा ने विशेश बताई? बाबा ने कहा, सदा साथ रहने वाले, सदा सहयोगी बनने वाले, और सेवा की साथ ही बनने वाले. तो इन तीनों सेवाओं में सदा समपूरन बनना है. तो आप लोगों का विशेश स्लोगन भी यही है. योगी बनो, पवित्र बनो, ज्यानी बनो, कर्मातीत बनो. जब साथ चलना ही है, तो सदा साथ रहने वाले ही साथ चलेंगे. जो साथ नहीं रहते, वे साथ चलेंगे कैसे? समय पर तयार ही नहीं होंगे. साथ चलने के लिए, क्योंकि बाप समान बनना अर्थार तैयार होना है. सम बाबा कहते, समानता ही साथ और हाथ है. नहीं तो क्या होगा? आगे वालों को देखते, पीछे पीछे आते रहे, तो यह साथ ही नहीं हुए. साथ ही तो साथ चलेंगे. तो भी बाबा के साथ ही बनना है. और सदा हाथ में हाथ देखकर चलना है. पीछे नहीं चलना है. तो बहुत काल का साथ रहना, साथ ही बन सहयोगी बनना, यह बहुत काल का संसकार ही. साथ ही बनाई, साथ ले जाएगा. अभी भी साथ नहीं रहते इससे सिद्ध है कि दूर रहते हैं तो दूर रहने का संसकार साथ चलने के समय भी दूरी का अनुभव कराएगा बाबान देखो कितनी वंडरफुल बात कही तो दूर रहने का संसकार साथ चलने के समय भी दूरी का अनुभव कराएगा इसलिए अभी से तेनों ही विशेशताइं चेक करो सदा साथ रहो सदा बाप के साथी बन सेवा करो करावन हार बाप निमित करन हार मैं हूँ करावन हार बाप निमित करन हार मैं हूँ तो बाबा कहे तो कभी भी सेवा हलचल में नहीं लाएगे कभी भी सेवा हलचल में नहीं लाएगे कब जब हमेशा ये सिम्रिती रहेगी कि करावन हार बाप है और निमित करन हार मैं हूँ यहां अकेले हो तो मैं पन में आते हो फिर माया बिल्ली म्याओं म्याओं करती है कि मैं आओं मैं आओं इसलिए बाबा कहे आप मैं मैं करते वह कहती मैं आओं मैं आओं तो माया को बिल्ली कहते है न तो साथी बन सेवा करो करमा तीत बनने की भी परिभाशा बड़ी गुहे है वह फिर सुनाएंगे आगे के लिए क्रियोसिटी रखता है फिर से कहते है करमा तीत बनने की भी परिभाशा बहुत गुहे है तो वह फिर सुनाएंगे आज सिरफ ये तीन बातें चेक करना और समय की विशेशताओं का लाब कहां तक प्राप्त किया है क्योंकि समय का महत्व जानना अर्थार्त महान बनना तो स्वय को जानना बाप को जानना जितना यह महत्व का है वैसे समय को जानना भी अवर्शक है तो समझा क्या करना है बाप दादा बैट रिजल्ट सुनावे इससे पहले अपनी रिजल्ट अपने आप निकालो क्योंकि बाप दादा ने रिजल्ट अनाउंस कर ली तो रिजल्ट को सुचेंगे कि अब तो अनाउंस हो गया अब क्या करेंगे अब जो हूं जैसी हूं ठीक हूं इसलिए फिर भी बाप दादा कहते हैं कि चेक करो यह चेक करो बाबा कहता है कि यह चेक करो जो भी कमी कमजोरियां है उनको चेक करो तो यह है डाइरेक्ट रिजल्ट सुना रहे हैं क्योंकि पहले से कहा हुआ है कि result सुनाएंगे और समय भी दिया हुआ है कभी 6 मास कभी एक वर्ष दिया फिर कई यह भी सोचते हैं कि 6 मास में तो पूरे हो गए 6 मास तो पूरे हो गए कुछ सुनाया नहीं लेकिन बताया ना कि अभी फिर भी कुछ समय रहम दिल का है वर्दान का है अभी चित्र गुप्त गुप्त है फिर प्रत्यक्ष होगा इसलिए फिर भी बाप को रहम आता है चलो एक साल और दे दो फिर भी बच्चे हैं बाप चाहे तो क्या नहीं कर सकते सब की एक एक बात एनाउंस कर सकते हैं कई भोला नाथ समझते हैं ना तो कई बच्चे अभी भी बाप को भोला बनाते रहते हैं भोला नाथ तो है लेकिन महाकाल भी है अभी वह रूप बच्चों के आगे नहीं दिखाते हैं नहीं तो सामने खड़े नहीं हो सकेंगे इसलिए जानते हुए भी भोला नाथ बनते हैं अंजान भी बन जाते हैं लेकिन किसलिए बच्चों को संपूरण बनाने के लिए समझा बाप दादा ये सब नजारे देख मुस्कुराते रहते हैं क्या-क्या खेल करते हैं सब देखते रहते हैं इसलिए ब्रामन जीवन की विशेशताओं को स्वय में चेक करो और स्वय को संपन बनाओ तो बाबा कही कि देखो भाई बाबा ऐसा नहीं है कि भोला नाथ ही है बाबा भोला नाथ भी है तो महा काल भी है तो बाबा कहीं बच्चे बाबा को भोला बनाते रहते हैं चतुराई करते हैं बाबा के साथ लेकिन बाबा कहे करने के तो मैं एक सेकिन में और जब मेरा महाकाल का रूप हो जाएगा फिर तो कोई सामने भी खड़ा नहीं हो सकता इसलिए बाबा कहता है कि ये ब्रामन जीवन की सारी विशेशताओं को स्वय में चेक करो अगर कुछ कमी कमजोरी है तो उसको चेंज करो चेक एंड चेंज अच्छा चारों और के सर्व योगी तु आत्मा ज्यानी तु आत्मा बाब समान करमातीत स्रेश्ट आत्माओं को सदा स्वय के समय के महत्व को चान महान बनने वाली महान आत्माओं के सदा बाब के सर्व संबंधों का प्राप्ती का लाव लेने वाले समझदार, विशाल बुद्धी, स्वच बुद्धी, सदा पावन बच्चों को बाब तादा का याद प्यार और नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाब तादा को दिलवा जान, सिक्वा प्रेम से याद प्यार गुद मॉनिंग और नमस्ते जी नमस्ते जी, नमस्ते जी, मेदे बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, शुक्रिया बाबा पार्टियों से मुलाकात सदा अपने को सर्व शक्तियों से संपन, मास्टर सर्व शक्तिवान आत्माई अनुभव करते हो बाप ने सर्व शक्तियों का खजाना वर्से में दे दिया तो सर्व शक्तियां अपना वर्सा अरथार्त खजाना है अपना खजाना साथ रहता है ना बाप ने दिया बच्चों का हो गया तो जो चीज अपनी होती है वे स्वत्य याद रहती है वे जो भी चीजें होती है वे विनाशी होती है और यह वर्सा वर शक्तियां अविनाशी है आज वर्सा मिला बाबा कहे आज वर्सा मिला कल समाप्त हो जाए ऐसा नहीं आज खजाने है कल कोई जला दे कोई लूट ले ऐसा खजाना नहीं है जितना खर्चों उतना बढ़ने वाला है तो यह ऐसा नहीं है कि नश्वर खजाना है कि आज खर्चा तो कल खतम आज है स्टोर है तो कल चोर लूट ले गए जल गया नहीं बाबा कहे जितना खर्चों गे उतना बढ़ने वाला है तो जितना ज्यान का खजाना बांटो उतना ही बढ़ता रहेगा, सर्वसाधन भी स्वते ही प्राप्त होते रहेंगे, तो सदा के लिए वर्षे के अधिकारी बन गए, ये खुशी रहती है ना, वर्सा भी कितना स्रेष्ट है कोई अप्राप्त नहीं सर्व प्राप्तियां है अच्छा अमरित वेले विदाई के समय दादियों से तथा दादी निर्मल शान्ता से बाप दादा की मुलाकात महारतियों के हर कदम में सेवा है चाहे बोलने, चाहे बोले, चाहे नहीं बोले लेकिन हर करम, हर चलन में सेवा है सेवा बिना एक सेकिंड भी रह नहीं सकते चाहे मनसा सेवा हो, चाहे वाचा सेवा हो चाहे संबंद संपर्क से लेकिन निरंतर योगी भी है तो निरंतर सेवाधारी भी है अच्छा है जो मदुबन में खजाना जमा किया वैस सभी को बांट के खिलाने लिए जा रही हो महरतियों का स्थान पर रहना भी अनेक आत्माओं का स्थूल सहारा हो जाता है जैसे बाप छत्रचाया है ऐसे बाप समान बच्चे भी छत्रचाया बन जाते है सभी देख करके कितने खुश होते हैं तो यह वर्दान है अभी बाबा कहते तो यह वर्दान है सभी महरतियों को आँखों का वर्दान मस्तक का वर्दान कितने वर्दान है हर कर्म करने वाली निमित कर्मेंद्रियों को वर्दान है नैनों से देखते हो तो क्या समझते हैं सभी समझते हैं ना कि बाप की नजर का इन आत्माव की नजर से अनुभव होता है तो नैनों को वर्दान हो गया ना कि बाप की नैनों का अनुभव इनकी नैनों से होता है तो बाबा केते हैं वर्दान हो गया ना मूख को वर्दान है इस चेहरे को वर्दान है कदम कदम को वर्दान है तो कितने वर्दान है क्या गिंती करेंगे औरों को तो वर्दान देते हैं लेकिन आपको पहले से ही वर्दान मिले हुए हैं जो भी कदम उठाओ वर्दानों से जोली भरी हुई है जैसे लक्ष्मी को दिखाते है ना उसके हाथ से धन सभी को मिलता ही रहता है थोड़े समय के लिए नहीं सदा संपत्ती की देवी बन संपत्ती देती ही रहती है तो यह किसका चित्र है तो कितने वर्दान हैं बाप तो कहते हैं कोई वर्दान रहा ही नहीं तो फिर क्या दें वर्दानों से ही सजे हुए चल रहे हो जैसे कहते हैं ना हाथ घुमाया तो वर्दान मिल गया तो बाप ने तो समान भव का वर्दान दिया इससे सब वर्दान मिल गए जब बाप अव्यक्त हुए तो सभी को समान भव का वर्दान दिया ना सिर्फ सामने वालों को नहीं सभी को दिया बाबा कहे जो यहां डाइमेंड हॉल में सामने बैठे हुए हैं केवल उनको नहीं बाबा कहे अपितु सब को दिया जो सादनों द्वारा देख रही है तो सुक्षम रूप में सब महवीर बाप के सामने रहे और वर्दान मिला अच्छा आप लोगों के साथ सभी की दुआएं और दवाई है ही इसलिए बड़ी बिमारी भी छोटी हो जाती है सिर्फ रूप रेखा दिखाती है लेकिन अपना दाव नहीं लगा सकती है सिर्फ रूप रेखा थोड़ा सा दिखाती है लेकिन अपना दाव नहीं दिखा सकती रूप दिखाती है बाकी तो बाप का हाथ और साथ सदा है हर कदम में हर बोल में बाप की दुआ दवा मिलती रहती है इसलिए बेफिक्र रहो तो ऐसे फिक्र हो जाओ ऐसे फ्री हो जाओ तो बाबा ने कहा इसलिए बेफिक्र रहो तो पूछा कि इससे फ्री कब होंगे शरीर की व्यादियों से इनसे फ्री कब होंगे ऐसे फ्री हो जाओ तो फिर सूक्ष्ण बतन में पहुन जाओ इससे औरों को भी बल मिलता है ये बिमारी भी आप लोगों की सेवा करती है तो बिमारी बिमारी नहीं है कि इनों को तो दर्द है, इनों को अनुभव थोड़े ही है, लेकिन अनुभवी बनाए औरों को हिम्मत दिलाने की सेवा के लिए थोड़ा सा रूप रेखा दिखाती है, नहीं तो सभी दिल शिकस्त हो जाएं, आप सभी एक्जामपल रूप में थोड़े रूप रेखा आच्छा, विदेशी भाई बेहनों के साथ अव्यक्त वापतादा की मुलाकात दिल से हर आत्मा के प्रती शुब भावना रखना यही दिल की ठैंक्स है बाप की हर कदम में हर बच्चे को दिल से ठैंक्स मिलती है संगम्युक को सर्व आत्माओं के प्रती सदा के लिए ठैंक्स देने का समय कहेंगे संगम्युक पूरा ही ठैंक्स डे है तो पूरा ठैंक्स डे है ठैंक्स करते रो सभी को हर वक्त सदा एक दो को शुब कामना शुब भावना देते रहो और बाप भी देते हैं आच्छा आज प्यारे बाबा का वर्दान है खुशी के साथ शक्ती को धारण कर विगनों को पार करने वाले विगन जीत भव खुशी के साथ शक्ती को धारण कर विगनों को पार करने वाले विगन जीत भव स्पष्टी करण है जो बच्चे जमा करना जानते हैं वह शक्ती शाली बनते हैं यदि अभी अभी कमाया अभी अभी बांटा स्वय में समाया नहीं तो शक्ती नहीं रहती सिर्फ बांटने वातान करने की खुशी रहती है खुशी के साथ शक्ती हो तो सहजी विगनों को पार कर विगन जीत बन जाएंगे फिर कोई भी विगन लगन को डिस्टर्ब नहीं करेंगे इसलिए जैसे चहरे से खुशी की जलक दिखाई देती है ऐसे शक्ती की जलक भी दिखाई दे तो इसलिए बाबा कहे जैसे खुशी की जलक दिखाई देती है ऐसे शक्ती की जलक भी दिखाई दे स्लोकन है परिस्तितियों में घबराने के बजाए उन्हें सिक्षक समझकर पाठ सीख लो आज मास का तीसरा रविवार है विशेश सूचना अंतराश्ट्री योग दिवस है बावा के सभी बच्चे साइं साड़े छे से साड़े साथ बजे तक विशेश परमधाम के उचे स्थान पर स्थित हो लाइट माइट हाउस बन प्रकृती सहित पूरे विश्व को सर्च लाइट देने की सेवा करें अच्छा ओम शान्ति इक भी स्क्छा इंप में प्ररकूती सहित आए भी माइट trigger